नमस्ते, वेलकम तू फार्माजोश यूटूब चैनल, मैसल्फ सोहन पतेल, असिस्टन प्रोफिशर श्रिमती अश्यम्शा भार्मसी कॉलेज, आज का टोपिक हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, सेलूलर अडप्शन, वो सेलिंजरी का एक छोटा सा पार्ट से, तो लेटेस वी डिसकास अबाउट दूलर अडप्शन, तो सेलूलर अडप्शन है क्या, तो सेलूलर अडप्शन स्टार्ट करने से पहले, first, I want to tell to you, तो what is the meaning of adaptation, adaptation का मतलब क्या है वो हम पहले समझते है adaptation का मतलब है adaptation is the evolutionary process whereby an organism become better able to live in its habitat or habitats this type of the condition we can say this is the adaptation चलो हम उसको simple तरीके से समझते है कि adaptation जो है वो एक लंबी process है वो एक या दो दिन की process नहीं है कहने का तात्परिया एह है कि suppose कि आज हमारे आसपास कोई भी situation change होती है तो वो हम तुरंत accept नहीं कर पाते मगर दो मेना, चार मेना, छे मेना, एक साल, दो साल, पांच साल के अंदर वो system हम adapt कर लेते हैं और उसको बोलते है adaption चलो यहाँ पे हम 3-4 simple example के साथ वो समझते हैं यह जो पहला example यहाँ पे दिया गया है वो examples है desert के अंदर जो एक plant होता है उसका example है desert के अंदर आपने देखे होंगे ऐसे जो है without leaves वाले plant होते हैं हमारे आसपास हमने बहुत सारे plant देखें वो बहुत जादा उसके leaves होते हैं, fruits होते हैं, flowers होते हैं मगर यह plant के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता, मगर वो plant जिन्दा रहता है desert के अंदर पानी भी बहुत कम होता है, और without water this plant can live तो कहने का मतलब बहुत सालों बाद दीरे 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 उसने वो atmosphere adapt कर लिया और वो वहाँ पे जिन्दा रहता है दूसरा जो यहाँ पे example है, वो camel का है, वो भी desert के अंदर transportation के लिए best vehicle की तरह use होता है वो हम सबको पता ही है why we are using the camel क्यूकि camel के अंदर और camel ने already SCX system अपने अंदर adapt कर ली है वो बिना पानी और बिना खाने वो बहुत दीन तक वो जिन्दार रह पाता है that means उसने वो ऐसी condition adapt कर ली चलो हम अच्छी तरह से समझते है यहाँ पे जो तीन जो अलग-अलग photograph है वो ice जहाँ पे ज़्यादा रहती है कि जहाँ का temperature minus में रहता है ऐसे इलाके के अंदर आपको ऐसे animals बहुत ज़्यादा दीखते होंगे suppose कि मैं यहाँ पे पहला animal के बारे में बात है रुखा this is the bears is there वो white bears होते है और हम जो हमारे आसपास देखते है और हमारे जब animal house में just हम zoo के अंदर कभी-कभी देखते है तो वो zoo के अंदर हम यहाँ पे black bears देखते है बाहर से दोनों खा सेप से में मंगर यह जो white bears है वो आईस में रह रहे के रहे रहे के वहाँ की adaption वहाँ की जो atmospheric condition को अपने अंदर adapt कर लिया है वो ठंडी में जिंदार रह सकते है मगर हमारे bears को वहाँ पे लेके जाए तो सायद एक मेने या पंदरा बिस दिन के अंदर उसकी जान जाने की मिस्त डेड़ होने की possibility है because of these bears cannot be adapt the situation वो वहाँ की situation atmospheric condition को adapt नहीं कर पाएगा और वहाँ के bears हम यहाँ पे लेके आंगे तो यहाँ की atmosphere जो hot atmosphere है वो adapt नहीं कर पाएगा कहने का मतलब यह है कि कोई भी animals और कोई भी plant ऐसे atmosphere के अंदर रहेगा और वहाँ की atmospheric condition को अपने अंदर वो adapt वो स्विकार लेगा और वहाँ पे जिन्दा रह पाएगा ऐसी condition को हम बोलेंगे adaption तो चलो इसी के साथ let us be continue with the cellular adaption तो cellular adaption क्या है तो just adaption का मतलब तो हमको समझ में आगा कि surrounding condition change होने की वज़े से और वोस condition change होती है और उसके साथ हम अपनी body को adapt कैसे कर पाए वो condition को हम बोलते है cellular adaption अभी हम बात करें cellular तो cellular में भी थोड़ा बहुत कुछ ऐसा ही है कि suppose के cell के आसपास ऐसा कुछ हो जाए और उसकी वज़े से cell को और cell को जिन्दा रहना होगा तो must should be change उसके structure को उसको change करना पड़ेगा उसके shape को उसको change करना पड़ेगा ऐसी जो condition को हम बोलते है cellular adaption तो चलो यहाँ पे हम समझते हैं क्या है तो cellular adaption refer to the change made by cell this is the most important thing in response to the adverse or or varying the environmental changes this type of the condition we can say this is the cellular adaption यहाँ पे कहा है cellular adaption refer to the changes made by cell cell अपने आपको change करेगा वो कब change करेगा कि उसके आसपास की surrounding condition में कोई adverse event या कोई atmospheric condition change होगी ऐसी condition में cell अपने आपको जिन्दा रखने के लिए वो अपने size, अपने structure, अपने अंदर के system को change करेगा ऐसी जो process को हम बोलते है cellular adaption so let us be discuss in detail जो cellular adaption जो होते है वो mainly दो तरीके के होते है first जो है वो physiologically cellular adaption वो normally जो होता है and second thing this is the pathologic that means abnormal condition के अंदर होता है suppose के यहाँ पे हम समझे के normal and abnormal physiological and pathological आखिर है क्या पहली हम बात करें के physiologically adaption physiological का मतलब हम पहले समझते है कि we all are known about the human anatomy and physiology physiology का मतलब यह है कि हमारी body के अंदर जो routine process होती रहती है उसको हम बोलते है physiological condition मतलब कि suppose के हमारा heart का pumping होना this is the normal physiological process हम सांस जो लेते है वो हमारे lungs के अंदर जाके पूरी body में circulate है this is the physiological process हमारा blood kidney में जाके filtrate होके वापस आता है this is the physiological process तो मैं इसके जब physiological process हमारी body already adapt करती है तो कैसे यहाँ पर मैं आपको एक example के साथ समझाओंगा तो response to the normal stimulation hormones और endogenous chemical mediator suppose के response to normal stimulation कि यहाँ पर जस्ट मैंने एक cell बताया है SL heart का cell है heart का cell जो है वो हमको पता है कि heart का function क्या है heart जो है वो contract होता है relax होता है that means कि वो just heart का contract relaxation contractly that means pumping होता रहता है तो जब यहाँ पर देखिए कि यह जो condition वो uncontracted cell है और यहाँ पर हम देखे this is the contracted cell is there कहने का मतलब यह है कि हमारे body में से ऐसे hormones और ऐसे endogenous chemicals mediator release होते रहते है example is the adrenaline वो heart के साथ binding होते है और heart के muscles को contract करते है that means कि यहाँ पर heart अपने cell को contract भी कर सकता है और relax भी कर सकता है यहाँ पर देखिए कि यह heart के cell को contract करता है यह heart अपने cell को relaxation करता है contract relaxation contract relaxation that means कि अपने cell को छोटा भी कर सकता है अपने cell को बड़ा भी कर सकता है इसकी वज़से हमारी body में blood circulation होता है तो ऐसी जो condition हो है उसको बोलते है physiological adaption वो cell ने पहले से ही अपनी condition अपने atmosphere को ऐसी condition में ढाल गिया है तो this is the adoption type of the condition is the physiological adaption दूसरी जो बात करें यहाँ पे pathological adaption का मतलब क्या है pathologic that means disease condition कि हमारी body के अंदर unwanted thing that become happening जो unwanted जो regular नहीं थी ऐसी कोई चीज होती है ऐसे case में वो cell को वो भी कुछ adapt करना पड़ता है तो यहाँ पे जससे के examples में ने दिया है तो response to the stress is to escape from the injury suppose कि कोई एक cells है हमारी body का suppose कि हाथ का कोई cell है हमारी body का तो वो cell जो है वहाँ पे कहीं पे उसको cut हो जाएगा cut होने की वज़े से वो condition को हम बोलते हैं injury और ऐसी condition में cell को वो उससे बचने के लिए और उसको just जिंदा रखने के लिए वो cell को वो condition को adapt करेगा और वो condition adapt करके दीरे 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 रेकोवर करेगा उसको बोलते है pathological adaption तो यहाँ पे देखे तो age यहाँ पे देखे है normal cell है यह normal cell को कुछ हुआ suppose कि यहाँ पे उसने मदमखी ने काट लिया that means बीज़ बाइट to the cell उसकी वज़े से क्या होगा वो cell injured हो गया और उसकी वज़े से वो cell को inflammation होगा जो जैसे हमको पता ही है inflammation होगा तो मगर वो inflammation होने की वज़े cell के अंदर का पूरा structure जो थोड़ा बहुत change हो जाएगा वो change क्यों करता है cell के वो बाहर से जो poisons आए उसके सामने protect होने के लिए cell अपना structure change करता है और धीरे धीरे वो poison का असर कम होगा ऐसे ऐसे वो reversible injury के बाद फिर से वो cell धीरे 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 normal structure की और चला जाएगा और बाद में वो once again that convert into normal तो ऐसी जो condition में बोलते है pathological adaption कि मिस कोई disease या कोई problem हो तभी cell अपना structure change करता है उसको बोलते है pathological adaption यहाँ पे देखे हम तो cellular adaption जो है वो main four basic types के होते हैं cell के अंदर पहली जो बात करें this is the hyperplasia दूसरी जो बात करें hyper trophy तीसरी atrophy and चौथी जो बात है this is the metaplesia तो लेट आस भी discuss first one hyperplasia वो नाम से ही कुछ पता चलता है hyper मैं पहले यहाँ आप उस इधर diagram के साथ बता दा हूँ यहाँ पे आप देखे this is the normal structure of cells यहाँ पे उसका arrangement है मगर just hyperplasia condition में क्या होता है कि यहाँ पे जो cell के जो number थे वो cell numbers increase हो जाते है क्योंकि वो अपने आप वो atmospheric condition से पचाने के लिए ऐसी जो condition में बोलते है hyperplasia तो hyperplasia or the hypergenesis is an increase in the amount of the organic tissue that resulting from the cell proliferation and it may lead to the gross enlargement of an organ उसी टाइब organ की size थोड़ी की increase हो जाती है जो हमने आगे वाले example में देखा था कि 20 bite होने की वज़े से तूसरी जो बात करें hypertrophy hypertrophy का मतलब क्या है the enlargement of an organs or the tissue from the increase in the size यहाँ पे cell की size increase और यह cell के number increase नहीं होगे ऐसी जो condition को हम बोलते है hypertrophy तीसरी जो बात करें atrophy atrophy का मतलब क्या है atrophy is the defined at the decrease in the size of the tissue और organ due to the cellular shrinkage means के यहाँ पे देखे यह normal cell का structure है एक कुछ body में something are that become happening कुछ होगा और वो अपने आपको बचाने के लिए यह अपने cell की size छोड़ी कर देगी ऐसी जो condition को हम बोलेंगे atrophy and last this is the metaplasia जो condition है metaplasia is the transformation of one differentiate cell type to another differentiate cell type that means के यहाँ पे जो cells है वो normal cell का structure ऐसा है और यहाँ पे आप देखे के अपने cell की size structure change कर देता है ऐसी condition को हम बोलते है metaplasia and कभी-कभी वो dysplasia भी बनाता है cell तो dysplasia is the broad term that refer to the abnormal development of the cell within the tissue or organs ऐसे cell को dysplasia बोलते है that means normal cell is there और यहाँ पे आप देखे के वो cell को अपने ही cell को structure change कर गे अलग-अलग तरीके से arrangement करेगे ऐसी condition में हम बोलेंगे उसको dysplasia तो यहाँ पे आप एक ही slide में देख सकते है कि मिसके the normal cell, atrophy, hypertrophy, hyperplasia, metaplasia and dysplasia type of the arrangement Thank you very much for watching Farmajo's YouTube channel